बच्चों, आज आप सोच रहे होंगे, ये मुझे क्या हो गया? आज सीधा बात्रूम में फेस वाश हो रहा है? जी हाँ बच्चों, आज आपके लिए एक परफेक्क सॉलिशन ढूंडा है. मैं तो खुश हूँ ही, इससे आप भी उतने ही खुश होने वाले हो. चेहरे पर पिंपल्स, एकने, दाग धब्बे, सब दूर होंगे इस फेस वाश से. इतना पावरफुल फेस वाश है, जो आपको बीहत पसंद आएगा. और बच्छा लोग, कैसे हो? चलो चलते हैं, कुछ नए ऐसा करने ही. बच्चों, आपने नीम का पेड तो देखाई होगा. जैसे कि एक छोटा सा पेड होता है, अक्सर हम घरों में लगाते हैं, जिसे हम मीठा नीम भी कहते हैं, कड़ी पत्ते भी बोलते हैं. दाल, कड़ी में उसके तड़के लगाये जाते हैं, उसके भी धेर सारे बेनिफिट होते हैं, लेकिन एक विशाल सा नीम का पेड होता है, जो अक्सर घरों में नहीं, घर के बाहर होता है, रोड साइट पे होता है, वो नीम का पेड औशिदियों का खजाना है. आप जब उसके गुणों के बारे में पढ़ोगे, तो हैरान हो जाओगे. हमारे जो चहरे पर जो पिंपल्स हो जाते हैं, जो कि बैक्टेरिया की वज़ास से हो जाते हैं, या फिर दाग धब्बे हो जाते हैं, उसकी वज़ास से हम आज इसका फेस वाश बनाएंगे. फेस वाश कैसे बन सकता है? ज और फेड़े के अंदर छोटी-छोटी निंबूरियां होती है आपके पास्यदी वह हों तो वह भी ले हुआ ही अगर हो तो आप वह भी ले लो क्योंकि हमारे चैहरे पर जो दिंधिनिम्पल्ह सारी प्रॉब्लम हो कर नीम ठीक करेगा आज हम एक face wash बनाएंगे घर पर ही जिसकी वजह से हमारा जो चेहरा है हमेशा ठीक रहेगा वैसे जिनको pimples है उनके लिए तो best है ही समर के लिए special नीम face wash तो है ही लेकिन जिनको कोई problem नहीं है ना उन्हें भी हफते में 2-3 बार इसी से ही face wash करना चाहिए जिस anti-bacterial properties होती है जो acne pimples को कम करने में मदद करती है और anti-fungal properties भी होती है इसकिन को infection से बचाती है यही तो हमें चाहिए अब इसके अलावा इसमें antioxidant properties भी होती है जो skin को nourish करने में काम करती है और तवचा को glowing बनाती है पुराने जमाने में बच्चों आपने notice किया होगा वहुत सारे dentist नहीं हुआ करते थे क्योंकि लोगों को दाटों की problem होती ही नहीं थी पता है क्यूं क्यों कि इसी नीम के पेड़क से जो छोटी-छोटी डंडिया है ना इसी से लोग brush करते थे जिसकी वजह से दाटों में bacteria पनपते ही नहीं थे bacteria नहीं पनपते थे तो दाटो वैसे कोशिश कीजिए इसे पीशते वकट गुलाब जल, रोज वाटर यूज कीजिए आपको पता है ना, रोज वाटर हमारी स्किन के लिए बहुत बैस्ट काम करता है गुलाब जल एक नैच्रल टूनर है जो स्किन के लिए फाइदे मन्द होता है गर्मियों में स्किन की समस्याओं को दूर करने में गुलाब जल बहतरीन टॉनिक है गुलाब जल स्किन को मुस्टराइज करता है और स्किन पर होने वाली जलन को भी कम करता है कुल मिलाके स्किन का पोशन करता है तो आपको जितना ऐसे पीषने में लगे ना आप गुलाब जल डाल दीजे मिक्सी पर डिपेंट करता है कोई-कोई मिक्सी में थोड़ा जादा डालना पड़ता है नॉर्मल पानी ना डाल के आप गुलाब जल को डाल दीजे अब ग्राइंड करके से साफ चन्नी में पहले चान लीजे चानने के बाद हम इसमें डालेंगे ऐलोवेरा एक से दो टेबिल स्पून आप इसमें ऐलोवेरा जेल डालिए ऐलोवेरा जो यूज करेंगे आप पेड़ वाला अभी इसमें यूज मत कीजे इसकी वजह क्या है कि कई बार उनको वो पेड़ वाला सबको सूट नहीं करता लेकिन जो जेल फॉर्म में आता है किसी भी कंपनी का आप उसे यूज कर सकते हैं दूसरी बात अगर पत्ती वाला हम डालेंगे तो कई बार हमारे चहरे पर सूट न करने की वजह से हमें नुकसान भी कर देता है बो तो अलोवेरा में एंटी बैक्टेरियल और एंटी फंगल गुणों होता है जो मुहासे और रैशिस में होनी वाली दिक्कतों से छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं इसमें एंटी ऑक्सिडेंट भी होते हैं जो चेहरे पर आने वाली जूरियां और लाइनों को फाइन लाइन जो होती है ना उन्हें भी ठीक करता है और घर्मी के मौसा में सन बंद से भी हमें बचाने का काम करता है तो कुल मिला के आप समझ रहो ना ये कितना बढ़िया हमारा फेस वाश बन रहा है चलिए बच्चों अब इसमें हम डालते हैं वन टी स्पून हनी शेहद डाल दीजिए शेहद अगर आपको सूट नहीं करती है चेहरे पर बिल्कुल भी तो आप स्किप कर सकते हो कोई प्राबलम नहीं डैमेज स्किन जो हुई होती है उसे रिपर करता है ये हनी और इससे कुलाजन बढ़ता है तो अच्छा एक्सपॉलियेट होती है इसकिन से एक्ने कम होता है शेहद तोचा की सता पर जमी गंदगी को दूर करने में फायदे मन होता है इससे दाग, धब्बे, हलके होते हैं सनबं की दिक्कत में राहत मिलती है तोचा पर चमक नज़राती है वैसे अगर आपको सूट नहीं करती है तो इससे आपको लगा के नहीं रखना बस इस फेस वॉश से आपको फेस धोना है तो शहद आपको इसमें नुकसर नहीं करेगी जरुत लगे अगर आपको थोड़ा और गुलाब जल डाल कर भी आप इसे थोड़ा सा light liquid सा कर सकते हो बारी आती है बच्चों ये नीम face wash हमारा तयार तो हो गया लेकिन इसमें जाग कहां से आएगी बिलकुल सही अब यहां पर आप कोई भी mild सा shampoo आप इसमें add कर सकते हो या फिर baby shampoo यूज कर सकते हो और इसे एक साफ spray वाली bottle या normal bottle या किसी भी साफ bottle में भरके रख दीजे ये आपके चेहरे के सारी problems को खत्म करेगा जब भी आप सुबह शाम दो बार अगर face wash करते हो तो आप इसी face wash को यूज करो गर्मियों में तो खास तरीके से इसी को यूज करो आपकी बहुत सारी problem skin की खत्म करेगा बच्चों मुझे धेर सारे comments आ रहे थे कि skin पर acne हो रहे हैं पेंपल्स हो रहे हैं उसके लिए क्या किया जाए तो इस face wash को जब आप use करोगे तो बहुत सारी problem से चुटकारा पाओगे बच्चों